हेलो बच्चों मैं केमिस्ट्री गुरू विश्णू और अभी मैं आठ बजे ठीक आठ बजे मैं लाइव अपनी क्लासेज लेके आया लेकिन वार है मेरे इंडिया का नेटवर्क ये तो कोई काम नहीं करने देता है मेरे दिल की खाईश थी कि मेरे कंट्री के जो बच्चे जिनको प्रॉबलम है फैनिंशियल प्रॉबलम है जो लोग पड़ नहीं पा रहे हैं स्कूल खुले नहीं है कोचिंग खुले नहीं है कोचिंग अगर जहां पर ऑन-लाइन खुली हुई है उनकी फीज बच्चा नहीं देपा रहा है तो मेरी कोशिश थी मैंने कल आट बजे से एट पीम पे मैंने स्टार्ट किया था क्लास 12 की सॉलिड स्टेट जैसे तैसे 20 तू 25 मिनट्स क्लास चली लेकिन जब मैंने बाद में उसको देखा तो उतनी परफेक्ट नहीं थी ना वाइस क्वालिटी उसमें आ रही थी ना वीडियो क्वालिटी आ रही थी उसके बाद आज मैंने एट पीम पर स्टार्ट किया मैंने इतना ये सब देखिये मैंने सब लिखा आवाज जानी रही थी मेरे जो एसिस्टेंट थे यहाँ पर जो वीडियो बनाने के लिए देख रहे थे उन्होंने बोला कि साउंड बहुत बुरी तरह से कट के आ रही है तो मैंने कहा कि या रहा है ऐसे तो पढ़ाने का कोई फाइदा नहीं हुआ बच्चों को ऐसे तो बच्चे नहीं पढ़ पाएंगे बच्चों को इतमिनान से पढ़ना चाहिए तो ये मैंने थोड़ी सी स्ट्रेटिजी चेंज करे देखें मैंने लिखा नो वाइस, सौरी भी बोला, सौरी बच्चों मैंने पुरी कोशिश की थी कि मैं लाइब क्लास रखूंगा लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इंडिया जैसे मुलक में जहां पर नेटवर्क की इतनी प्राब्लम है कोरोना के पीरियड में इतना तकलीफ देगी हम लोगों को मैं घर में भी क्लास लेता हूँ ऑनलाइन जूम एप पर बढ़ाता हूँ और जूम एप पर किसी तरीके से फिर भी काफी अच्छा उसका परफॉर्मेंस रहता है यहां पर तो मुझे बहुत प्राब्लम हुई मैं सुझा कि यूट्यूब के थ्रू मैं करूंगा तो एक तो आप सब लोगों से बड़ी दिल से गुजारिश है क्योंकि देखिए इस एर में बहुत प्राब्लम रहने वाली है स्कूल एक बात तो बड़ी मुश्किल चांस है खुलने के अगर खुलेंगे भी तो बहुत कम दिन के लिए खुल पाएंगे इसलिए बहुत ज़रूरी है आप लोग थोड़ी सी मेरी मदद करो केमेस्टी का बेड़ा मैं आपका पार कर दूँगा एक अच्छे परफॉर्मेंस है सेवेंटी से लेकर नाइंटी परसंट तक के मार्स जिसको चाहिए जिसको मज़ा आए जो कम मेहनत करके सेवेंटी टू नाइंटी परसंट मुझे नाइंटी प्लस पे नहीं जाना है मुझको नाइंटी प्लस पे जाने के लिए बहुत पढ़ना पड़ता है बहुत मेनत करनी पड़ती है और 90 तक लाने के लिए बहुत कम मेनत करनी पड़ती बहुत फरक है तो जो 70 से लेकर 90% में खुश हैं वो मेरी क्लासेस को अटेंड करें पूरा 100% फ्री तो अब मैं ओनलाइन तो क्लास नहीं नहीं पाऊंगा मैंने आपसे एक वायदा किया था कि जब तक हिंदी कुछ लोग आप लोग समझते होगे कि जब तक स्कूल क्लोजड कोचिंग क्लोजड तब तक केमिस्ट्री गुरू विष्णू स्टार्टड जब स्कूल या कोचिंग खुल जाएंगे तब फिर डिपेंड करता है कि मैं आउनलाइन रहूं कि मैं ना रहूं तो अब एक काम तो आप लोग यह कि को कि कि मैं एक एप के थूँ मैं उसको कर रहा था लाइब क्लास को और मेरे अंदर कोई छल कपट नहीं है मैं जूट नहीं बोल पाता हूं मैं कोई एक्टर नहीं हूं जो है दिल के अंदर वो मैं आपके सामने रखता हूं आप लोग भी बच्चे हो आप लोग भी अच्छा बुरा पता नहीं समझ पाते हो कि नहीं समझ पाते हो लेकिन मुझे लगता है कि मेरे मैं जब जन बच्चों को पढ़ाता हूँ काफी समझदार हैं बातों को समझते हैं अच्छे से, समझाद हो अगर तो समझते हैं वो बातों को, अच्छे बुरे का फैसला हमारी युवा पेड़ी को यूथ को है, तो जब तक ये बंद रहेगा तब तक मैं आपको क्लास लेता रहूँगा, लेकिन अब मैंने थोड़ तरीका बदल दिया, म दो वीडियो में, फॉरेवर हमेशा के लिए शायद न रखो, एक या दो दिन के बाद मैं उनको डिलेट कर दूँगा, वो आपको पढ़ने के लिए मिलेंगे, अच्छा रहेगा कि आप ठीक आट बजे उसको पढ़ें, ताकि आपको फीलो कि वो लाइट क्लास की तरह ही ह अच्छा लिए कि जब आपको 246 टर्न पे क्लास 11 का होगा, अच्छा, क्लास 12, देखिए, 11 की क्लास जो हुआ करेगी, वो 246 वाले टर्न पे जाया करेगी, 8 से 8 PM ते मैं वीडियो अपलोड करूँगा, ठीक है, और जो 12 की जाएगी, ये तो 11 की होगी, देखिए, 11 की ये हो गई, और 12 की क्या हो गई, तो 12 की हो गई, 13, 5, 8 PM, और मैं वीडियो एक-एक अपलोड कर दूगा, मैं अच्छे से इत्मिनान से, सुबह के टाइम में बढ़िया लाइट होगी, वीडियो क्वालिटी अच्छी होगी, क्लियारिटी होगी, वाइस क्वालिटी अच्छी देगी और आपको बिल्कुल क्लियर चीजें देखने को मिलेंगी, तो मेरी एक गुजारिश है, मैं करना चाहता हूँ, लेकिन उसके लिए मेरे पास अभी 1000 सब्सक्राइबर नहीं हुए, आप लोग थोड़ी सी हेल्प करोगे, तो 1000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे, फिर मै ट्राइब करूँगा तो हो सकता है, कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि अभी एप के थ्रू है, तो एप का काम आप समझते हो, कि एप के थ्रू यूट्यूब उतनी अच्छे से मदद नहीं करता है, और डिरेक्ट यूट्यूब पे अगर मैं आऊँगा, लाल-लाल पट्टी बनी हुई रेड कलर की सब्सक्राइब लिखा हुआ है, बटन दबा दो, उसके बगल में बेल आइकन मना हुआ है, उसको आप प्रेस कर दो, आपकी पड़ाई का जुम्मा मैं लेता हूँ, कोरोना की वज़े से अगर स्कूल बंद रहेंगे, कोचिंग बंद रहेंगी, तो मैं आपको साथ निवाता रहूंगा, 100% free, और ये मेरा अपनी country को एक छोटा सा contribution है, मैं हर क्लास के बाद जैन बोलता हूँ, क्योंकि देश मेरे दिल में बसता है, मेरे दिमाग पे मेरे जहन में रहता है, मैं अपनी country के लिए युद्ध तो नहीं कर सक तो मैं पढ़ाने के लिए आपको contribute करना चाहता हूँ, तो 11 वाले बच्चों को परसों, 246 का मतलब है कि परसों आपको Saturday को, परसों जोबी दिन पढ़ेगा, उस दिन आपको उसका वीडियो मिलेगा, और 135 वाली क्लास में, क्लास 12 का वीडियो मिलेगा, तो कल मैं मिलूँग क्लास 11, क्लास 12 के solid state के लिए, और मैं परसों मिलूँगा, क्लास 11 के साथ, फर्स चेप्टर को लेके, तो बच्चों दिल से बहुत-बहुत सौरी, बड़े मन से मैं आया था, लेकिन अब मैं आपको अगले turn पे वीडियो बना के दूँगा, बाकि जो आपको suggestion देना हूँ, माफ करें, मदब जरूर करें, ताकि मैं यूट्यूब पे लाइफ क्लास ले सकूँ, ठीक है बच्चों, दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद, जैहिन, ओके.